हेलो दोस्तों, आज हम नेमरा सुंडा में से हॉर्टिकल्चर की कुछ क्रॉप्स करते हैं। तो स्टार्ट करते हैं फ्रूट क्रॉप्स बेसिकली। तो स्टार्ट करते हैं जो मैंगो है। मैंगो में मैंजीफेरा इंडिका इसके बोटानिकल नेम होता है। एनाकार्डिएसी फैमिली है। नेशनल फ्रूट बोला जाता है इसको, किंग ऑफ फ्रूट्स बोला जाता है। फ्रूट टाइप इसका ड्रूप होता है। ओरिजिन इंडो बर्मा है। एडिबल जो पार्ट होता है मेसोकार्प। हाईली क्रॉस पॉलिनेटेड होता है जो कि हाउस फ्लाई से। India rank first mango production में इंडिया रैंक फर्स्ट, ठीक है। वर्ल्ड में फिफ्टी परसेंट इंडिया में प्रोडक्शन होता है मैंगो का, फर्स्ट रैंक पर, ठीक है। आफ्टर that state कौन सी है? यूपी। इसमें विटामिन ए पाया जाता है। दशहरी में रुमानी इफेक्ट है जो कि एक रुमानी ड्वार्फिंग इफेक्ट देता है दशहरी में। मेजर पेस्ट इसमें मैंगो होपर आता है, मैंगो होपर, ठीक है। साइंटिफिक नेम होता है अमरिटोडस Atkinson. And major disease के बारे में बात करें, पाउडरी माइल्ड्यू। मेजर पेस्ट तो mango hopper, major disease powdery mildew. और मैंगो मेलफॉर्मेशन वो होता है कम ठंड की वजह से होता है। मैंगो मेलफॉर्मेशन है जो ठंड की वजह से और फंगस की वजह से होता है। स्पॉन्जिड जो टिश्यूज़ होते हैं वो कन्वेक्शन हीट की वजह से। इंटरनल फ्रूट नेक्रोसिस ये बोरोन की कमी की वजह से होता है। डी ब्लोसमिंग जो कि मैलफॉर्मेशन को कंट्रोल करने के लिए। क्लस्टरिंग जो क्लस्टरिंग होती है, झुमका होता है, ये कम टेम्परेचर और पॉलिनेशन फर्टिलाइजेशन इसमें प्रॉपर नहीं होती, जिस वजह से क्लस्टरिंग एंड झुमका होता है बेल में, ओ सॉरी मैंगो में। मैंगो जो कि क्लाइमेट्रिक फ्रूट होता है, तोड़ने के बाद ये पकने लग जाता है। एंड ट्रॉपिकल फ्रूट है। ज़ीरो पॉइंट वन परसेंट जो फ्लावर है वो फ्रूट में कन्वर्ट होता है, जो कि मैच्योर मतलब फ्लावर फ्रूट में कन्वर्ट हो जाता है। Zero point one percent flower flower develops into fruit. Vapour heat treatment किया जाता है, जो भी जैसे फ्रूट फ्लाई और स्टोन विविल इसमें बहुत ज़्यादा आती है, तो हम वेपर हीट ट्रीटमेंट किया जाता है इसमें। जो कन्याकुमारी और माधुरी जो डिस्ट्रिक्ट है तमिलनाडु में, ये एक साल में दो बार क्रॉप लेते हैं मैंगो की, एक साल में दो बार। अल्फांसो है जो, अल्फांसो जो कि महाराष्ट्र में ग्रो किया जाता है मेनली, कहाँ पे? महाराष्ट्र में अल्फांसो को, अल्फांसो जो वैरायटी है। प्रोपगेशन इसकी वीनियर ग्राफ्टिंग से होती है। साई सुगंधा, साई सुगंधा वैरायटी होती है इसकी, ये मेलफॉर्मेशन से फ्री है, साई सुगंधा मेलफॉर्मेशन से फ्री होती है, ठीक है।
रेगुलर बियरिंग वैरायटी होती है। साई सुगंधा किसकी है? मैंगो की वैरायटी होती है। सॉइल इसमें क्या होता है? वेल ड्रेन्ड लोमी सॉइल चाहिए होती है। जून जुलाई में इसको लगाते हैं। दस से बारह मीटर इसमें डिस्टेंस होता है। ढाई से ढाई मीटर स्क्वायर अम्रपाली का डिस्टेंस होता है। सोलह सौ सोलह सोलह सौ plant per hectare, sixteen hundred plants per hectare इसमें लगा हो, इतने प्लांट्स प्रोड्यूस हो जाती है, ठीक है। सोलह सौ प्लांट्स पर हेक्टेयर, एक हेक्टेयर में इतने पैदा होते हैं, सोलह सोलह सौ प्लांट। प्रोपगेशन है जो कि कमर्शियल मेथड, इसमें विनियर ग्राफ्टिंग होती है, अप्रैल से अक्टूबर, अप्रैल से अक्टूबर में होता है। रिसेंट मेथड जो होता है इसमें एपिकोटाइल स्टोन ग्राफ्टिंग होती है। अदर मेथड होती है इन आर्चिंग और सॉफ्टवुड ग्राफ्टिंग होती है। सॉफ्टवुड ग्राफ्टिंग होती है इसमें ये आर एस अमीन ने स्टैंडर्डाइज किया था और ये गुजरात में जे यू यूनिवर्सिटी है जो Gujarat agriculture university, R S Amin ने उन्होंने सॉफ्टवुड ग्राफ्टिंग मेथड को स्टैंडर्डाइज किया था। इसके बाद करें वैरायटीज़ की, इसमें वैरायटीज़ बेसिकली यही होती है कि Alphonso, Chausa, Bengal Pali and Bombay green, Kesar, Langra, Niranjan, Lal Sindhuri, Neelam, Edward, Fazli. Hybrid variety के बारे में बात करें, अर्का अनमोल, अर्का पुनित, अर्का अरुणा, रत्ना, अमृपाली, सिंधु, मलिका, साई सुगंधा। जो अर्का अनमोल है ये अल्फांसो इंटू जनार्दन पसंत, अर्का पुनित अल्फांसो इंटू बंगाल पाली, अर्का अरुणा बंगाल पाली इंटू अल्फांसो, ठीक है, ये है। रत्ना में नीलम और अल्फांसो को क्रॉस है, आप ये याद कर लो। इसमें N A R, D N A R S, N D M, T K S. तो जो टी के एस है वो तोता, तोतापुरी केसर, ये साई सुगंधा देता है। नीलम दशेरी है जो कि मालिका देता है। रत्ना अल्फांसो सिंधु देता है। दशेरी नीलम अम्रपाली और नीलम अल्फांसो रत्ना, ठीक है। आफ्टर that इसमें नॉर्थ इंडिया में जो होते हैं, नॉर्थ इंडिया में अल्टरनेट बियरर और मोनो एम्ब्रियोनिक और सेल्फ इनकम्पैटिबिलिटी होती है, ठीक है। कौन से हैं अपने नॉर्थ इंडिया में अल्टरनेट बियरर्स जो होते हैं, कल्टीवार कौन सा है? अल्टरनेट बियरर। मोनो एम्ब्रियोनिक होती है, सेल्फ इनकम्पैटिबिलिटी होती है। साउथ इंडिया में अगर बात करें poly embryonic regular bearing variety होती है। रेगुलर बियरिंग में यही आ जाता है, जैसे नीलम तोतापुरी, अम्रपाली, रत्ना हो गया। अल्टरनेट बियरिंग में लंगड़ा चूसा, दशेरी हो जाता है। ऑफ सीजन में निरंजन, मधुलिका हो जाता है। पोली एम्ब्रियोनिक गोवा, गोवा ओल, चंद्रकरण, बेलरी, मलगोवा हो जाता है। इंसेक्ट पेस्ट के बारे में बात करें तो मैंगो मिलीबग होता है। इंसेक्ट पेस्ट में यही होता है, मैंगो मिलीबग हो गया, मैंगो होपर हो गया, स्टेम बोरर हो गया, फ्रूट फ्लाई और स्टोन वीविल आ जाते हैं, ठीक है। इंसेक्ट पेस्ट में mango mealybug, mango mealybug होता है, मैंगो हॉपर होता है, स्टेम बोरर होता है, फ्रूट फ्लाई और स्टोन वीविल। कौन कौन सा? Mango mealybug, mango hopper, stem borer, fruit fly, stone weevil, ठीक है। इनके साइंटिफिक नेम यही आ जाते हैं तो उनको हम देखते हैं। Mango mealybug Drosicha mangifera, mango hopper Ambritodes atkinsi, stem borer Bactro rufomaculata, Bactrocera dorsalis fruit fly, stone weevil Sternochetus mangifera.
क्या क्या है? स्टोन वीविल का है Sternochetus fruit fly Bactrocera dorsalis stem borer का होता है बैक्ट्रोसिरा रुफोमैकुलाटा और मैंगो मिलीबग ड्रासेचा मैंजीफेरी। डिसीज़ के बारे में बात करते हैं पाउडरी माइल्ड्यू होती है इसके अंदर Oidium mangiferae powdery mildew powdery mildew Oidium mangifera और इसमें एंथ्रेक्नोज आता है मेलफॉर्मेशन होता है। फ़िज़िकल डिसऑर्डर में ब्लैक टिप ये बोरोन की कमी की वजह से होता है स्पॉन्जी जो टिश्यूज़ होते हैं, ये सॉइल हीट कन्वेक्शन की वजह से होता है लीफ स्कॉर्चिंग है जो कि पोटेशियम की कमी की वजह से इंटरनल नेक्रोसिस बोरोन की कमी की वजह से अल्टरनेट बियरिंग होती है इसमें। इनकी आ, ये होते कैसे हैं? ब्लैक टिप है जो कि ब्लैक कलर का हो जाता है। ये जो भी स्मोक्स जो होती है ना ब्रिक क्लीन्स की जो भी स्मोक होती है जैसे C O two carbon monoxide C O carbon dioxide हो गई सल्फ़र डाइऑक्साइड हो गई या एसिटाइल एसिटिलाइन हो गई C O C O two S O two और एसिटिलाइंस इनके स्मोक की वजह से ये ब्लैक टिप हो जाती है बोरोन की कमी की वजह से होता है। और इसमें जो भी ब्रिक क्लीन्स के मतलब जो फ्रूट होता है ना उसका जो डिस्टल एंड होता है वो ब्लैक कलर का हो जाता है ब्लैक होने के बाद वो हार्ड हो जाता है। तो ये ब्लैक टिप हो जाते हैं इसके सिम्टम्स और इसको ठीक करने के लिए यही है, इसके मैनेजमेंट के लिए कि मतलब बोरो बोरेक्स आप स्प्रे कर सकते हो, तीन स्प्रे करने पड़ेंगे बोरेक्स और या एक किलोमीटर डिस्टेंस की दूरी पर आप ओरचैड जो बगीचा होता है वहाँ पे लगाओ ताकि ये ब्लैक टिप का मैनेजमेंट हो सके, ठीक है। और बोरेक्स भी आप स्प्रे कर सकते हो। बोरेक्स में ग्यारह परसेंट बोरोन होता है। स्पॉन्जी टिश्यूज़ में यही है कि ये बेसिकली हम अल्फांसो में स्पॉन्जी टिश्यूज़ बहुत देखते हैं एंड इंटरनल ब्रेक डाउन भी बोल सकते हो आप इसको, ठीक है। रेजिस्टेंट वैरायटी है ये नीलम और दशेरी है जो कि फ्री होती है इनसे। रेजिस्टेंट वैरायटी स्पॉन्जी टिश्यूज़ जो होते हैं इनकी रेजिस्टेंट वैरायटी नीलम दशेरी होती है और अर्का अरुणा, अर्का पुनित, रत्ना, अर्का अनमोल ये फ्री होते हैं स्पॉन्जी टिश्यूज़ से, ठीक है। कौन कौन सी है? नीलम दशेरी, नीलम होगी, नीलम दशेरी, अर्का अरुणा, रत्ना, अर्का पुनित, अर्का अनमोल, जितने भी अर्का होती है ये सारी रेजिस्टेंट वैरायटी है किसके? स्पॉन्जी टिश्यूज़ के और रत्ना, नीलम दशेरी भी है, ठीक है। ठीक है। लीफ स्कॉर्चिंग आप आप मैनेज कर सकते हो पोटेशियम सल्फेट से एंड इंटरनल नेक्रोसिस के बारे में बात करते हैं तो इसको मैनेज कर सकते हैं आप बोरोक्स बोरेक्स डाल के, ठीक है। और अल्टरनेट बियरिंग में यही होता है कि ऑन ईयर होते हैं, कुछ ऑफ ईयर होता है। ऑन ईयर मतलब यही होता है कि हर साल फ्लावर्स को प्रोड्यूस करते हैं एंड ऑफ ईयर में यही होता है कि आ, कोई भी फ्लावरिंग नहीं आती उस टाइम। ये बेसिकली हम ये प्रॉब्लम दशेरी हो गई, लंगड़ा होगा, चौसा, जो भी नॉर्थ में जो ये लगाई जाती है ना, यहाँ पे अल्टरनेट बियरिंग होती है, ये इनमें देखी जाती है इन वैरायटी में, तो इनको मैनेज यही कर सकते हैं आप। पैक्लोब्यूट्राजोल या कल, कल्टर है जो, ये स्प्रे कर दो ताकि फ्लावर इंड्यूस हो जाए। और जो प्लांटिंग रेगुलर बियरिंग जो वैरायटीज़ होती है, आम्रपाली, नीलम, रत्ना, ये रेगुलर बियरिंग वैरायटीज़ होती हैं। बात करें बनाना की, बनाना है जो कि कल्पथारू और मूसा स्पीसीज, मूसेसी फैमिली है इसकी। लार्जेस्ट ये प्रोडक्शन होती है बनाना की। सकरिया कॉम से प्रोपोगेशन होती है इसकी, सकरिया कॉम से, सकरिया कॉम्स, कॉम्स की ग्लैडियोलस से भी होती है, बनाना की सकर से और कॉम से। 500 से 750 इसका टेस्ट वे, सॉरी वेट होता है। स्वॉर्ड सकर्स जो होते हैं ना, उनका वेट होता है 500 से 750 ग्राम, 500 से 750 ग्राम होता है। ट्रिप्लॉयड होता है ये, वेजिटेटिव पार्थिनोकार्पी होता है इसमें ज़्यादातर। और लेडी फिंगर डिप्लॉयड जो बनाना होता है वो लेडी फिंगर होती है। कट राइजोम्स जो होते हैं वो प्रोपोगेशन के काम आते हैं, उनको बोलते हैं पीपर्स। प्रोपोगेशन इसका कट राइजोम से भी किया जाता है। कट राइजोम्स जो होते हैं, राइजोम्स को, कट राइजोम्स को यूज़ किया जाता है प्रोपोगेशन को, पीपर बोला जाता है उनको। सीडलेस बनाना की जो सीडलेसनेस है जो, वो कंट्रीब्यूट कैसे होती है, टू फोर डी आप स्प्रे कर दो, बनाना की सीडलेस को हम कंट्रोल कर सकते हैं टू फोर डी स्प्रे करके। हाई डेंसिटी आप, हाई डेंसिटी आप one point two, one point two into one point five into one point five, high density planting में इतनी स्पेसिंग रखी जाती है। डेढ़ याद करो, डेढ़ इंटू डेढ़, ठीक है। इसमें राइपनिंग के टाइम क्या होता है, अगर आपको पकाना है तो उस टाइम आप क्या करो, 15 से 18 डिग्री सेल्सियस एक कंट्रोल चैम्बर हो, उस रूम में क्या करो, 15 से 18 डिग्री सेल्सियस आप कंट्रोल, सॉरी कंट्रोल टेम्परेचर आप इतना प्रोवाइड कर दो जिससे वो राइपनिंग हो जाए। और मतलब इथाइलिन की कंसंट्रेशन कम कंसंट्रेशन होनी चाहिए 15 से 18 डिग्री सेल्सियस पर। बट इसमें, इसमें थाइलिन तो अच्छा, अच्छा रहता है राइपनिंग के लिए, बट जो एसिटिलाइन होती है वो अच्छा नहीं रहता। 15 से 18 डिग्री सेल्सियस, ठीक है। 13 डिग्री सेल्सियस पे स्टोर किया जाता है। 15 से 18 तो वैसे राइपनिंग के लिए हो जाता है, और 13 डिग्री सेल्सियस स्टोरेज के लिए होता है। 85 से 95% इसमें ह्यूमिडिटी होती है तीन हफ्तों तक, तीन हफ्तों तक एटी एटी फाइव से 95% ह्यूमिडिटी होती है। वैरायटी के बारे में बात करें तो आप Cavendish, Rasthali, Hondo, Honda, Nendran, Robusta, Poovan, Champa. Disease के बारे में बात करते हैं, Panama wilt, Sigatoka leaf spot, bunchy top, Moko disease, Kokon. कौन कौन सा है? पनामा विल्ट डिसीज़ कौन कौन सी है? Panama wilt, Sigatoka leaf spot, bunchy top, Moko disease, Kokon disease. Insect pest के बारे में बात करें, इसमें राइजोम वीविल आता है और एफिड आता है। बनाने में एफिड आता है और राइजोम वीविल आता है, राइजोम वीविल, राइजोम वीविल, ठीक है। बात करें अब नेक्स्ट क्रॉप के बारे में, हम स्टार्ट करते हैं आज बेर के बारे में। बेर बेर जिजिफस मोरेशियाना इसका साइंटिफिक नेम होता है। इसको प्लांट इसकी प्रूनिंग करी जाती है अप्रैल में। That is the most important question pruning April to May ठीक है? अप्रैल मई। बेर क्रॉप जो कि हैवीली या ड्रास्टिकली प्रून किया जाता है। वैरायटी इसकी दूधिया जो वैरायटी होती है इसमें ये फ्रूट फ्लाई के रेजिस्टेंट होती है। दूधिया जो कि फ्रूट फ्लाई के रेजिस्टेंट होती है, बेर। बेर में दूधिया जो वैरायटी होती है वो फ्रूट फ्लाई के रेजिस्टेंट होती है। कितनी भी फ्रूट फ्लाई हो लेकिन वो डैमेज नहीं होता। दूधिया जो वैरायटी होती है रेजिस्टेंट है ये। अर्ली वैरायटी ये होती है गोला सेब के थाली। मिड मेचोरिटी की होती है मुंडिया जोगिया बनारसी महरून। मुंडिया जोगिया बनारसी महरून। लेट मेचोरिटी उमरान इलायची कत्ता पठानी। उमरान उमरान इलायची कत्ता पठानी। डिसीज़ के बारे में बात करें, इसमें पाउडरी माइल्ड्यू आते हैं डिसीज़ डिसीज़ के बारे में पाउडरी माइल्ड्यू होती है, इंसेक्ट पेस्ट फ्रूट फ्लाई आती है इसके अंदर। गवावा के बारे में बात करें आगे आगे अगर ठीक है, सीडियम गवाजावा इसकी साइंटिफिक नेम है, माइडेसी फैमिली होती है। इसमें क्या होता है बेसिकली हमने यही देखा होगा कि रेनी क्रॉप्स में हम अवॉइड करते हैं गवावा को ग्रो करना एज़ कंपेयर टू हम विंटर में लगाते हैं। इसकी मतलब प्रैक्टिसिंग जो होती है विंटर क्रॉप्स में होती है, तो हम विंटर क्रॉप्स में लगाते हैं as compare to rainy season, ठीक है। क्यों? क्योंकि जो फ्रूट फ्लाई है वो बहुत ज़्यादा आती है इस पर गवावा पे, एंड um, इसमें स्टूलिंग एक प्रोपगेशन मेथड होती है, वो मोस्ट कॉमन होता है और सस्ता होता है stooling method. UP Allahabad region में बेस्ट क्वालिटी गवावा प्रोडक्शन होता है। गवावा ये सॉल्ट को भी टॉलरेट कर लेता है, लेकिन एसिडिटी से ससेप्टेबल है ये। एसिडिटी वाली जो सॉइल होती है वहाँ पे ग्रो नहीं कर सकता, सॉल्ट को टॉलरेट कर सकता है। रेनी सीजन में क्या करते हैं, अगर बाय चांस हो भी जाता है, ठीक है, मान लो क्रॉप हो भी गया, तो उसको हम रिमूव कैसे करेंगे? आप यूरिया स्प्रे कर दो, पीक जब फ्लावरिंग पीरियड हो ना कि फ्लावर्स आना स्टार्ट हो जाए, तो आप उस टाइम यूरिया स्प्रे कर दो, जिस वजह से क्या होगा, वो रिमूव हो जाएगी रेनी सीजन की जो क्रॉप होगी। विल्ट एक सीरियस प्रॉब्लम होता है इसके अंदर। ये अल्कली जो सॉइल्स होता है बेसिकली उनमें देखा जाता है। विल्ट एक सीरियस प्रॉब्लम होती है गवावा में, जो कि अल्कली सॉइल में बहुत ज़्यादा कॉमन होती है। वैरायटी कौन कौन सी होती है? इलाहाबाद सफ़ेदा, एल फोर्टी नाइन, सरदार बोल सकते हो आप, चितीदार, हरीजा, हाफसी, बेहद कोकोनट, ललित, कोहिर सफ़ेद, सफ़ेद जैम, अरका मृदुला, इलाहाबाद सफ़ेदा, अरका मृदुला, इलाहाबाद सफ़ेदा, इलाहाबाद सुरका, apple colour, remind apple colour guava की होती है। हाइब्रिड है जो कि H forty five, hybrid H forty five guava, इसमें डिसीज़ जो आती है, एक मिनट इसकी क्रॉस देख लेते हैं। एच फोर्टी फाइव का, हाइब्रिड फोर्टी फाइव का इलाहाबाद सफ़ेदा इंटू सरदार, एज एज सरदार, ऐसे याद कर लो, एज सरदार।
अल्लाह सरदार बना दो, अल्लाह सरदार बना दो तो अल्लाह अल्लाह सफ अलाहाबाद सफ़ेदा, सरदार सरदार, एल फोर्टी नाइन भी बोल सकते हो आप इसको। इसमें विल्टिंग मैंने बताया था एंड इंसेक्ट पेस्ट यही आता है, स्ट्रिप्ड मिली बग आता है इसमें, गवावा टी मॉस्किटो बग आता है, टी मॉस्किटो बग आता है इसके अंदर, striped mealy bug, tea mosquito bug, corky outgrowth या स्कैब फॉर्मेशन हो जाता है, कोर की आउटग्रोथ या scab formation, tea mosquito bug, striped mealy bug ये होता है, ठीक है। इसके बाद इसमें ब्रोंजिंग नज़र आ, आता है, ठीक है, वो जिंक की कमी की वजह से होता है। आंवला के बारे में बात करें तो Emblica officinalis, Euphorbiaceae family, India gooseberry बोला जाता है, पैच बडिंग होता है, विटामिन सी पाया जाता है, 100 ग्राम में 600 एम जी, 100 ग्राम में 600 एम जी। और लार्ज साइज़ को हम प्रिजर्व किया जाता है किसके लिए, कैंडी बना देते हैं, ये प्रिजर्वेशन कर लेते हैं, बड़े कैंडीज जो होते हैं, बड़ा जो साइज़ होता है उनको कैंडी के लिए यूज़ कर सकते हैं, प्रिजर्वेटिव्स, प्रिजर्वेशन कर लेते हैं इनका, ठीक है। और वैरायटीज़ में आती है बनारसी, कंचन, चकिया, हाथीजूल। कंचन को आप एन ए फोर भी बोल सकते हो, हाथीजूल को फ्रांसिस भी बोला जा सकता है। डिसीज़ जो आती है रिंग रस्ट आती है, फ्रूट नेक्रोसिस आती है। कौन सी आती है डिसीज़ इसमें? रिंग रस्ट आती है, फ्रूट नेक्रोसिस आती है। रिंग रस्ट, रिंग रस्ट होता है, फ्रूट की नेक्रोसिस होती है। इंसेक्ट पेस्ट के बारे में बात करें, इसमें आती है bark eating caterpillar. Bark eating caterpillar आता है आंवला में, ठीक है। ग्रेप के बारे में बात करें, Vitis vinifera, Vitaceae, ideal time इसका यही होता है प्लांटिंग का, आ, कितना होता है, अक्टूबर, अक्टूबर में होता है, ठीक है, प्लांटिंग की आइडियल टाइम होता है, ठीक है। अनरूटेड ग्रेप्स के बारे में आते हैं। अनरूटेड जो ग्रेप्स होते हैं अक्टूबर में, लेकिन रूटेड का होता है जैन फेब में। अक्टूबर, अक्टूबर अनरूटेड का, लेकिन रूटेड का होता है जैन फेब, जैन फेब। ये डेसिडुअस क्रॉप होती है, हार्डवुड कटिंग होती है, थॉमसन सीडलेस मैक्सिमम ग्रोन किया जाता है 55% एरिया में, और ट्रेनिंग इनकी बावर सिस्टम किया जाता है। और यूनिवर्सल इसमें मैग्नीशियम की कमी होती है, मैग्नीशियम एलिमेंट बहुत ज़्यादा, मतलब यूनिवर्सल हर ग्रेप्स में मैग्नीशियम की कमी हो जाती है। टार्ट टार्ट्रिक एसिड होता है इसके अंदर। और जो ग्रेप्स होता है जो कि प्रून किया जाता है, कब किया जाता है? दिसंबर से जैन, दिसंबर से जैन, ठीक है, दिसंबर से जैन में। केमिकल कौन सा इसमें स्प्रे करते हैं? एन ए ना fifty P P M, fifty P P M ना स्प्रे कर देते हैं इसमें ना। आउटस्टैंडिंग जो कल्टीवार होता है रेजिन का वो होता है किशमिश वैली होते हैं। वैरायटी अर्का तृष्णा, सोमा, दिलखुश, अर्का हंस, अर्का कंचन, थॉमसन सीडलेस, मस्केट परलेट, अनाबिशाइज। अगर डिसीज़ के बारे में बात करते हैं तो इसमें आती है डाउनी माइल्ड्यू और powdery mildew, downy mildew, downy mildew और पाउडरी माइल्ड्यू। फिजियोलॉजिकल डिसऑर्डर के बारे में बात करें, हैन एंड चिकन डिसीज़ होती है जो कि ये बोरोन की कमी की वजह से होती है।
दोस्तों मैं इतनी जल्दी इसलिए बोल रही हूँ ताकि, क्योंकि ये रिविजन्स का टाइम है तो उस अकॉर्डिंग मैं आपको वीडियोस बनाकर दे रही हूँ। तो हैन एंड चिकन डिसीज़ है जो इसमें बोरोन की कमी, hen and chicken disease boron की कमी, बेरी और ब्लोसम ड्रॉप जो कि ये पॉलिनेशन और फर्टिलाइजेशन प्रॉपर नहीं होता तो बेरी और ब्लॉसम ड्रॉप हो जाता है। हैन और चिकन डिसीज़ बोरोन की कमी की वजह से बताया, ठीक है। पिंक बेरी जो कि टेम्परेचर की वजह से ये थॉमसन सीडलेस जो होता है वहाँ पे पिंक बेरी हो जाता है मैक्सिमम कॉमन यही देखा गया है। कैलिक्स एंड रोट है जो कैल्शियम की कमी की वजह से होता है, कैलिक्स एंड रोट कैल्शियम की कमी की वजह से ग्रेप्स के अंदर होता है। इसमें इंसेक्ट जो पेस्ट आता है थ्रिप्स और फ्ली बिटल, थ्रिप्स और फ्ली बिटल किस में आता है, ये आता है ग्रेप्स के अंदर। कोकोनट में कोकस न्यूसीफेरा, अरिकेसी और पाल्मी बोल सकते हो आप इसकी फैमिली। इसमें क्या होता है, इंडोनेशिया और फिलीपींस जो होता है, इंडिया, इंडोनेशिया और फिलीपींस, इंडिया थर्ड रैंक पर है कोकोनट प्रोडक्शन में। केरला है उसमें 42% कोकोनट प्रोडक्शन वहाँ पर होता है केरला में। चुगाट ग्रीन, चुगाट ग्रीन डुआफ और प्रताप है जो कि कॉटन की वैरायटीज़ होती है। चुगाट ग्रीन डुआफ और प्रताप ये कॉटन की वैरायटीज़ होती हैं। अगर कॉटन कोकोनट के वो देखते हैं इंसेक्ट पेस्ट तो rhinoceros beetle, red palm weevil, black headed caterpillar, coconut mite. कौन से, एक तो माइट होती है, एक राइनोसेरस बीटल होती है, राइनोसेरस बीटल होती है, रेड पाम वीविल होती है, ब्लैक हेडेड कैटरपिलर होता है, कोकोनट माइट होता है। एप्पल की डिसीज क्राउन गोल होती है, फायर ब्लाइट होती है एप्पल पियर पियर की, एप्पल और पियर की, एप्पल स्कैब, वाटर कोर और बिटर पिट और क्रैकिंग होता है। बिटर पिट और cracking, water core, apple scab, fire blight and crown gall. Insect pest अगर एप्पल पियर पीच का देखते हैं, संजो स्केल आता है, वुली एप्पल एफिड आता है। एप्पल पियर पीच में कौन सा आता है, एप्पल संजो स्केल और woolly apple aphid, woolly apple aphid मतलब वुली एफिड भी आ जाता है और संजो स्केल भी आता है। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में आपको मैं वेजिटेबल क्रॉप्स कराऊंगी। Bye bye.